नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे विकास लाइफ केयर के बारे में, क्या आपको इस शेयर में जो है निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिलेंगे, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपको क्लियर करके देंगे। इस शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, चार्ट सेटअप जो है वो क्या इंडिकेट करें, टेक्निकल लेवल जो है वो क्या इंडिकेट करें, सारा ए टू जेड क्लियर करके देंगे। तो गाइज़, अगर आप जो है शेयर में निवेशक है, निवेश करने की सोच रहे हैं तो वीडियो जो एंड तक ज़रूर देखेगा। तो चलिए गाइज़, स्टॉक का जो है टेक्निकल और जो है फंडामेंटल एनालिसिस जो है शुरू करते हैं। तो गाइज़, यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे विकास लाइफ केयर के बारे में। शेयर के जो है फंडामेंटल जो है वो क्या इंडिकेट करें, फाइनेंशियल जो है वो क्या इंडिकेट करें और यहाँ पे क्या मोमेंटम बन रहा है। तो आप देख सकते हैं पिछले पाँच दिनों में तकरीबन जो है स्टॉक में कोई भी जो है तेज़ी हमें देखने को नहीं मिली। एक माइन्यूट जो है रेंज में स्टॉक फंसा हुआ है। पिछले एक महीने में जो है कुछ भी रैली नहीं हुई। पिछले छः महीनों में सेवेंटी फाइव परसेंट स्टॉक उछला है और पिछले एक साल में जो है सिर्फ पाँच परसेंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैक्सिमम है स्टॉक भी एक जगह जो है रेंज में फंसा है। एक बार रेंज तोड़ने की स्टॉक ने ज़रूर कोशिश की थी, लेकिन उसमें स्टॉक असफल रहा और फिर से एक डाउनवर्ड ट्रेंड और एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में स्टॉक हमें जाता हुआ दिखा। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, विकास लाइफ केयर में आप जो है बाइंग मत कीजिए। ये शेयर अभी आपको कोई भी जो है रिटर्न बना के नहीं देगा, कोई भी रैली मुझे नहीं लगता आपको विकास लाइफ केयर में देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप इसके फाइनेंशियल्स देख लें तो कंपनी के रेवेन्यू में गिरावट है, नेट इनकम ज़रूर बढ़ेगा, इस प्रॉफिट मार्जिन ज़रूर बढ़े, ऑपरेटिंग इनकम जो है उसमें गिरावट है। तो विकास जो लाइफ केयर है guys as compare to Vikas Ecotech ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, फंडामेंटली भी फाइनेंशियली भी, और ग्रोथ आउटलुक भी इसका ज़्यादा पॉजिटिव है। तो अगर आपने विकास लाइफ केयर में पोजीशंस बना सक बनाना चाहते हैं तो आप एक मिनट सोच सकते हैं, लेकिन लेकिन विकास इकोटेक में पोजीशन मत बनाइए, क्योंकि विकास लाइफ केयर जो है फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग है और फाइनेंशियली भी स्ट्रॉन्ग है, ग्रोथ आउटलुक भी काफ़ी इनका ब्राइट लग रहा है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, विकास लाइफ केयर में आप पोजीशंस गाइस बना सकते हैं, लेकिन आपको जो है पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि पेशेंस की गेम यहाँ पे है गाइस, क्योंकि शेयर एक कंसोलिडेशन फेज़ में और एक कंसोलिडेशन फेज़ आपको जो है स्टॉक में बनता हुआ दिखेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरे आपको यही सलाह रहेगी, थोड़ा सोच समझ के आप जो है विकास लाइफ केयर में जो है पोजीशंस बनाइएगा। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आपको विकास लाइफ केयर का जो है सेटअप समझाते हैं, यहाँ पे क्या सेटअप बन रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपर लेवल से यहाँ पे कैसी सेलिंग हमें देखने को मिली और कैसा जैसा कैसा एक जो है वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड देखने को मिला। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं शेयर एक कंसोलिडेशन फेज में चलेगा और एक कंसोलिडेशन फेज आपको यहाँ पे जो है देखने को मिलेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, विकास लाइफ केयर में आप जो है कोई भी बाइंग करके मत चले, कोई भी पोजीशन अभी आप जो है विकास लाइफ केयर में होल्ड करके मत चलिए। इस शेयर में मुझे नहीं लगता आपको कोई भी रिटर्न और कोई भी रैली जो है देखने को मिलेगी। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरा आपको यही सलाह रहेगा, अभी जो है विकास लाइफ केयर को जो है अवॉइड कीजिए, कोई भी बाइंग मत कीजिए। ये शेयर आपको कोई भी जो है रिटर्न मुझे नहीं लगता अभी बना के देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसा डाउनवर्ड ट्रेंड और एक कैसा डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी आपको देखने को मिल रहा है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंसोलिडेशन फेज़ में जो है स्टॉक चले गया और यहाँ पे एक कंसोलिडेशन फेज़ जो है स्टॉक में बना है। तो अभी जो है विकास लाइफ केयर में आप जो है बाइंग मत कीजिए, लेकिन जो है गाइस फाइनेंशियली और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक ज़रूर है, लेकिन चार्ट में जो सेटअप है इसका ये भी काफ़ी वीक है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, इसको आप यहाँ पे जो है सेटअप के हिसाब से तो अवॉइड कीजिए, लेकिन अगर आपने फाइनेंशियली और फंडामेंटली देखना है तब स्टॉक थोड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे काफ़ी टाइम लग जाएगा गाइस, तो यहाँ पे बहुत पेशेंस आपको रखना पड़ेगा, तभी आपका विकास लाइफ केयर में कोई पैसा बनेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, अगर आप में पेशेंस है तभी इस शेयर में दाव लगाइए, वरना इस शेयर को अवॉइड कीजिए। बाकी मैं आपको यही राय दूंगा, इस शेयर को आप जो है हो सके तो अवॉइड ही कीजिए। तो गाइस ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।